हेलो दोस्तों, आज इस मूवी का इस प्लेंड करने वाली हूँ, वो साउथ कोडिया की एक मूवी है, सो मूवी में क्या-क्या होता है इसको जाने के लिए वीडियो को लास्टे जरूर देखना, मूवी शुरू होते हैं, हमें एक शिप दिखाई देता है, जो कि होंग कॉंग से साउथ कोडिया जा रही थी, जिसमें बहुत सारे लोग थे, चार-पाच घंटे बाद उस शिप में दो आर्मी आते हैं, और देखते हैं, उस शिप में जितने भी इंसान थे, सब मर गए, और उनके उपर रेट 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 रैशेश आज जो के थे, उनमें से एक इंसान बचा हुआ था, दो आर्मी सोचते हैं, इसको मार देते हैं, लेकिन बगल में और एक आर्मी ख़़़ा था, वो कहता हैं, नहीं, इसको बचाना चाहिए, इसको एक ट्रक में बैठा के जाते हैं, लैब के उधर, डॉक्टर के पास, तो वो इंसान ट्रक से कूट के भाग जाता है, और धीरे-धीरे, वो जितने भी इंसान उनके बगल से गुजर रहा है, उसको का तवियत बिगर रहा है, सब को एक खास रहा था, फिर हमें ताई नाम के एक लड़की दिखाए देती है, जो कि एक डॉक्टर थी, वो एक गठे में गिर जाती है, और उसके मदद के लिए, एक फाइव विगेट का एक लड़का आता है, जिसका नाम होता है जून, जून कीम को बचाने के लिए गठे में कूटता है, तो कीम को देखके जून पहली नजर में उसके उपर फीदा हो गया, बदब एक नजर में कीम से प्यार हो गया, कीम को बचा के उपर आता है, तो जून बुचता है, तुम कहा रहती है, फ्लट कर रहता है, कीम के साथ, कीम किम से बहुत प्यार करता है वो गड़े में कोद गया उसका सामान में उसका बैग में देखा कि किम की शादी हो चुकी है और इसकी एक बेटी भी है लेकिन उसका हस्में बहुत साल पहले ही उसको छोड़ दिया है यह सुनके जुन को काफी बुरा लगता है और उपर आकर किम को बैग देने के लिए जाता है तो देखता है कि मुधर नहीं है वो सुचता है उसके बेटी के स्कूल में जाओंगा कल और किम का बैग उसकी बेटी को दे दूंगा अगली सुबा जून उसकी बेटी के स्कूल में जाता है तो पता चलता है उसके बेटी के नाम है ताई द बूरा लगता है वो उस इंसान को कुछ खाने के लिए देता है वो इंसान बहुत जली जली खा रहा था ताहिए उसके पास जाती है बोल इंसान भाग जाता है मेरे पस मत आओ तुम नहीं बचोगी तो धीरे धीरे पूरी सीटी में सब लोग बिमार पढ़ रहे थे रेट रे लोग लोग डॉन कर देता है सब मॉल दोकान सब बंद हो जाता है अर्मी लोग पकर पकर के एक कैम्प में एक साथ रख रहे थे डॉक्तर ने मना किया था कि एक साथ मत रहो जो लोग ठीक है वो लोग भी बिमार हो जाएंगे लेकिन प्रेसिडेंट उनका बात नहीं सुनत सब्सक्राइब से मुड़ा हो इंसान को उठा के एक गढ़े में फेक के जला रहाता है ऐसा देखके जून कीम बहुत परेशान हो रहा था फिर ताई के तबियत अचानक से बिगरने लगा यह देखके कीम बहुत डर गया क्योंकि वह अपनी बेटी को अपने से दूर नहीं कुछ डॉक्टर अपने साथ रिसर्च सेंटर ले जाते हैं जहां पर वह ट्रक से भाग गया था और उसका टेस्ट करने लगे फिर कीम को पता चला उसका ब्लट से सीरप बना सकते हैं क्योंकि उसको बिमारी हुआ था फिर से ठीक भी हो गया था मतलब एंटीडोट उसके ख जोश हो जाती है आडवी वाले सोसते यह मर गया तो उसको फेग देते हैं बागी लाश के साथ जून आता है दिखता है ताई नहीं है किम से कुछ तिया तो बोले लोग ले गया प्लीस मेरी बेटी को बचा लो उधरी जाता है काफी मूर्दे थे और उसमें आग लगा पूत के ताई नहीं चिला रहा था ताई का नाम तो उसको अचानर से एक बच्ची पर नजर पड़ी वो ताई थी और उसको पता चला ताई अभी जिंदा है वो उसको लेके बाहर आ रहा था तो आन्मी लोग उसके उपर फायर करने लगे लेकिन जून उदर से जैसे तैस बना सकते हैं मेरी बेटी को छोड़ दो अप लोग उसको अशेव जगह ले जाओ लेकिन उसका प्रेसिदेंट उसके बाद पर बिलिब नहीं करते हैं और आर्मी इसको कह देते हैं सब को मार दो इसको अबर दाल रहते हैं फिर जून कीम ताई को चुपके से उधर से ले ज देखाने गया वह उन दोनों के आगे आके रोने लगे और हाथ फैला के बोली प्लीज मेरी मोम को मत मारो यह देखके बाकी सब इमोशनल हो गए और सब एक साथ मिलका आर्मी लोगों के उपर हमला करने लिए और तीनों को चारो तरफ से घेर के लिए उनको बचाने के और जून कीम को फॉसेल ले जाता है फिर कुछ साल बाद का सिंदी खुशेशत जी रहे और वो दोनों एक दूसर से शाधी करके उन तिनों एक हैपी फैमिली की तरह रहने लगे इसी के सथ यह मोवी एंड हो जाती है उमीद है आप लोगों को कहानी समझाए होगी वीडिय जाना तब तक लेटा टा बाई बाई थैंक्स वर वाचिंग